हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है history TGT-PGT के लिए है। वास्तव में देखा जाए तो ये जो भी वीडियो इस समय बनाया जाएगा वो बिहार pcs को ध्यान में रखकर बनाया जाएगा, मतलब बीपीएससी जो एग्जाम लेगा टीचिंग का उसको ध्यान में रखकर बनाया जाएगा। और ये जो क्वेश्चन रहेंगे वो भी बिहार pcs में कभी ना कभी पूछे हैं, बीपीएससी ने पूछा है, उन्हीं क्वेश्चनों का एक सीरीज चलाया जाएगा जिसमें आपको दो से तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, उसमें आपको व्याख्या भी देखने को मिलेगी। तो इस तरह आप अच्छा से कर पाएंगे, बीएससी के पैटर्न को समझ पाएंगे कि बीएससी कहाँ से क्वेश्चन बना रहा है बीपीएससी। तो इसलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। और इसी के इर्द गिर्द अगर आप history से हैं और पॉलिटी से हैं, दो पे फोकस कर कर मतलब वीडियो बनाएंगे, तो आप दोनों के लिए अगर हैं तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को पूरा देखें। जो क्वेश्चन ना आए उसको आप नोट करते चलिए, आपका नोट्स बन जाएगा दो तीन महीने में। तो इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं। आज का पहला वीडियो होगा जो इकतालीस नंबर से होगा। history का और वीडियो बनाया गया है तो उसको आप जाकर देख सकते हैं, क्योंकि history का क्वेश्चन ये नहीं है कि कोई नया आता है, सब क्वेश्चन रिपीट करते रहते हैं लोग, बस थोड़ा मोड़ा इधर उधर चेंजिंग होता है। तो उसी को ध्यान में रखकर बनाया जाएगा, क्योंकि बार बार जो history है वो तो बदलेगा नहीं, आपका इतिहास है तो इतिहास वही तथ्य रहेंगे, वहीं से क्वेश्चन बनेंगे। तो इसलिए ध्यान में रखकर आप पढ़ाई करिए कि कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पुट होता है। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। भारत में पशुपालन और कृषि के जो प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कहाँ से प्राप्त हुए हैं ये बताना है। ऑप्शन ए कह रहा है अंजीरा से, बी है दम्द सदात से, सी है कुली गुल मोहम्मद से, डी है मेहरगढ़ से और ई आपका वही ऑप्शन होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। दोस्तों आपको बता दें कि बीपीएससी ने इस बार जो बिहार pcs का प्री लिया था उसमें उन्होंने जो फोर, फाइव वाला ऑप्शन होता था उसको उन्होंने हटा दिया, चार ही ऑप्शन दिया था, माइनस मार्किंग जो था एक बटा तीन कर दिया था। तो इसको ध्यान में रखकर हो सकता है आने वाला जो टीचिंग एग्जाम है उसमें भी ई वाला ऑप्शन हटा दिया जाएगा और माइनस मार्किंग आपके साथ देखने को मिलेगी। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी सही हो जाएगा, मेहरगढ़। जब ये क्वेश्चन पूछा गया था तो दो हज़ार अठारह में ये क्वेश्चन आया है, ये क्वेश्चन आपको दो हज़ार अठारह में देखने को मिलेगा। तो उस समय इसका जो आंसर था वो क्या था, मेहरगढ़ आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर ऑप्शन में मेहरगढ़ है तो यही आंसर आपका हो जाएगा। तो भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं तो आंसर हो जाएगा मेहरगढ़। और व्याख्या देख लीजिए, व्याख्या में कुछ क्वेश्चन आपको मिलेंगे और कुछ जो गलतफहमियां हैं वो दूर हो जाएगी। इसमें कह रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप में पशुपालन एवं कृषि का प्रारंभिक स्थल मेहरगढ़ को माना जाता है, जो सात सात हजार से पाँच सौ पचपन, पाँच हजार पाँच सौ, अरे पाँच हजार पाँच सौ ईसा पूर्व के मध्य मानव बसाव का क्षेत्र था।
कुछ विद्वान मेहरगढ़ में पशुपालन का जो काल मानते हैं वो मानते हैं 8500 ईसा पूर्व मानते हैं। वर्तमान यहाँ से ध्यान देने के बात है कि नवीन खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला जो स्थान है उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित लहुरा देव हो गया है। तो पहले अगर मतलब मेहरगढ़ अगर नहीं रहा ऑप्शन में तब तो आप लहुरा देव मारेंगे, अगर लहुरा देव है तो आप लहुरा देव को ही मारेंगे, क्योंकि ये नवीनतम खोज के आधार पे जो मिला है कि नवीन खोज के आधार पे इस समय जो है सबसे प्राचीनतम जो कृषि का साक्ष्य वाला स्थल कौन बन गया है तो उत्तर प्रदेश का लहुरा देव बन गया है। इसको याद रखिएगा। अगर लहुरा देव नहीं है तब तो आपका आंसर मेहरगढ़ ही होगा, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, यहाँ से सात हजार ईसा पूर्व से नौ हजार ईसा पूर्व के मध्य मानव के बसने तथा निश्चित तौर पर चौंसठ सौ ईसा पूर्व में के चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। उल्लेखनीय है कि इस नवीन खोज के पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप का प्राचीनतम जो कृषि साक्ष्य वाला स्थल मेहरगढ़ माना जाता था। इससे पहले क्या है, मेहरगढ़ को ही माना जाता था। लहुरा देव से पहले मेहरगढ़ ही सबसे प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल था, वो आपका मेहरगढ़। लेकिन अब जो हो गया है, अब आपका लहुरा देव है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा इन दोनों बातों को। आगे चलते हैं दोस्तों, नंबर दो देखिए, ये भी 2000 में प्री में पूछा गया, चौवालीस में बीपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किसको कैथोलिक युग भी कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसको कैकोलिथिक युग भी कहा जाता है? कैकोलिथिक युग भी किसको कहा जाता है, किसको कैकोलिथिक युग के नाम से जाना जाता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है पूरा पाषाण युग, बी है नौ पाषाण युग, सी है ताम्र पाषाण युग, डी है लौह युग। तो आंसर आपका सी के साथ जाएगा, ताम्र प्रसार युग आपका आंसर हो जाएगा। जो ताम्र पाषाण युग है उसको कैकोलिथिक युग के नाम से भी जानते हैं, तो इसको याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए, व्याख्या है फ्रेंड्स, ताम्र पाषाण युग को कैकोलिथिक युग भी कहा जाता है। ताम्र पाषाण युग को कैकोलिथिक युग भी कहा जाता है। जिन संस्कृतियों में तांबे के औजार के साथ साथ पत्थर के बने हुए उपकरण प्रचलन मिलता है उन्हें प्रायः ताम्रपाषाणिक संस्कृति कहा जाता है। तो ताम्रपाषाणिक जो संस्कृति कहा जाता है वो किसको कहा जाता है, तो वो कैकोलिथिक को कहा जाता है। और ताम्रपाषाणिक जो संस्कृति है उसकी मुख्य विशेषता ये है कि इसके जो है तांबे के औजार के साथ साथ क्या है, पत्थर के बने हुए उपकरण भी प्रचलन में मिलता है। तो यही क्या होता है, ताम्र पाषाण युग, जिसको कैकोलिथिक युग भी कहा जाता है। तो इस बात को याद रखिएगा। आगे चलते हैं, तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, और ये आपका उन्नीस सौ पंचानवे में बीपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, हड़प्पा के हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर समानतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो किस रंग का उपयोग हुआ था ये आपको बताना है। लाल, नीला हरा, पांडु नीला। तो आंसर आपका हो जाएगा लाल। हड़प्पा के जो मिट्टी के बर्तन मिले हैं समानतः उस पर क्या है, लाल रंग का ही उपयोग हुआ है। लाल रंग आपका लाल और काला, तो ऊपर जो था लाल ही होता था, तो लाल आपका आंसर हो जाएगा। लाल काला दिया रहता तो लाल काला कर लेते, लेकिन इसमें लाल दिया है और काला कहीं नहीं, तो वही आपका आंसर हो जाएगा। व्याख्या देखिए, हड़प्पा निवासी मिट्टी के बर्तनों का व्यापक पैमाने पर निर्माण करते थे। प्रारंभिक हड़प्पा में पैर से चालित चाक का प्रयोग किया जाता था। जब प्रारंभिक हड़प्पा काल था, जैसे शुरुआत में, तो उस समय पैर से चालित चाक का प्रयोग किया जाता था। परिपक्व हड़प्पा में जब हरिपक जब हड़प्पा थोड़ा परिपक्व हो गया, मैच्योर हो गया, उस समय क्या हुआ कि हड़प्पा के दौर में हाथ से चालित चाकों का प्रयोग किया जाने लगा था। ये भी बात याद रखिएगा कि प्रारंभिक काल में जो हड़प्पा था उसमें जो चाक होते थे, जो जिसपे मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे, उस पैर से चालित होता था। लेकिन कुछ परिपक्व जब हो गया हड़प्पा, तो उस समय जो है हाथ से चालित चाकों का प्रयोग किया जाने लगा। डिजाइन के आधार पर इन बर्तनों की दो श्रेणियां थी। एक तो बिना डिजाइन वाले बर्तन थे, तो दूसरे चित्रित मृतभांड थे। एक बिना डिजाइन वाले और एक पे चित्र था, जिसको नाम दिया गया चित्रित मृद भांड। ठीक है, मृद भांडों को बनाने वाले मिट्टी में रेत का मिश्रण मिलाया जाता था। जैसे मृत भांड अगर जो मन, चित्रित मृत भांड जो मना, बनाए जाते थे उसमें रेत के मिश्रण मिलाए जाते थे, प्रयोग किया जाता था, जिनको पकाने पर ये हल्के भूरे लाल रंग का रूप धारण ग्रहण कर लेते थे। क्या कर लेते थे? लाल रूप जो है का स्वरूप ग्रहण कर लेते थे। इन मृत भांडों के ऊपरी हिस्से में लाल रंग की पुताई कर दी जाती थी। किस रंग की? लाल रंग की पुताई कर जा कर दी जाती थी। तथा निचले हिस्से में काले रंग से विभिन्न प्रकार के चित्रकारियाँ की जाती थी। तो लाल और काले रंग का यहाँ देख रहे हैं उल्लेख है, तो आपका आंसर था लाल। तो इन दोनों बातों को याद रखिए। आगे चलते हैं दोस्तों, फोर नंबर, ये भी आपका क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा गया है। आगे देखते हैं आपका क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? जो सिंधु सभ्यता है वो किस युग में पड़ता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है ऐतिहासिक युग, प्राग ऐतिहासिक काल, उत्तर ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल। तो आंसर आपका डी के साथ जाएगा, आद्य ऐतिहासिक काल में ये पड़ता है जो आपका सिंधु सभ्यता है। आद्य ऐतिहासिक काल हम कह सकते हैं, इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं। तो जो सिंधु सभ्यता है वो किस युग में पड़ता है? तो आद्य ऐतिहासिक काल में पड़ता है, ये आपको याद रखना है। ऐतिहासिक वो होता है जिसपे कुछ लिखे हुए जो साक्ष्य है उसको अच्छे से पढ़ा गया वो ऐतिहासिक हो जाएंगे। प्राग ऐतिहासिक जो है उसमें क्या है कि जो चीज़ लिखा गया है वो अभी मतलब क्या है कि उसमें लिखा उखा कुछ मिलेगा नहीं, और जो आद्य ऐतिहासिक में है उसमें जो लिखा गया है मिलेगा लेकिन वो पढ़ा नहीं गया है, तो आद्य ऐतिहासिक काल है। तो इस तरह काल विभाजन किया गया है, तो ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। व्याख्या देखिए, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, व्याख्या देख लेते हैं।
ऐतिहासिक काल का निर्धारण पठनी लेखन कला के ज्ञान पर किया जाता है। जो ऐतिहासिक काल होता है उसका जो निर्धारण होता है वो पठनी कला के ज्ञान पर किया जाता है। लेखन कला के ज्ञान से पहले का कालखंड प्राग ऐतिहासिक कालखंड कहलाता है। लेखन कला से जिससे, जिसके पहले क्या है, लेखन का कोई ज्ञान ही नहीं था, उससे पहले जब लेखन का ज्ञान हुआ उससे पहले के जो कालखंड थे उसको प्राग ऐतिहासिक कालखंड के नाम से जाना जाता है। भारतीय इतिहास में 2500 बीसी से 600 बीसी का कालखंड आद्य ऐतिहासिक माना जाता है। सिंधु सभ्यता आद्य ऐतिहासिक काल की सभ्यता है, क्योंकि यहाँ पर लेखन कला का ज्ञान तो है, यहाँ पे क्या है, लेखन कला का तो ज्ञान है, परंतु अभी इसे पढ़ा नहीं जा सकता है, अभी इसे पढ़ा नहीं जा सकता है या पढ़ा नहीं गया है, इसलिए ये जो सिंधु सभ्यता है वो आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। ऐतिहासिक काल उसके बाद आ जाएगा जिसको हम लिखा गया है, जहाँ साक्ष्य जिसके लिखे हुए प्रमाण मिले हैं और उसको हमने पढ़ लिया है, वो ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आते हैं। प्राग ऐतिहासिक काल में जो चीज़ उस समय लिखा हुआ कुछ साक्ष्य मिलता ही नहीं है, उस वस्तुओं या खनन के माध्यम से जो पुरातत्व वस्तुएं होती है उनके माध्यम से कुछ अंदाजा लगाया जाता है, इसलिए वो प्राग ऐतिहासिक में आते हैं। तो आगे चलते हैं, फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ये भी क्वेश्चन आपका देखिए 2017 में पूछा गया है। क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? सिंधु घाटी की जो सभ्यता है उसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता को बताना है। ऑप्शन है ए पक्की ईंट से बनी इमारतें, बी है प्रथम असली मेहराब, सी है पूजा स्थल, डी है कला और वास्तु, ई है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आंसर आपका जाएगा ए के साथ, ए आपका आंसर हो जाएगा पक्की ईंट से बनी इमारतें। उस समय जो इमारतें बनी थी वो पक्की ईंट से बनी थी, ये सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है सिंधु घाटी सभ्यता की। तो व्याख्या देख लीजिए, व्याख्या देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता नगर नियोजन को माना जाता है। यहाँ नगर और कस्बे एक निश्चित योजना के अनुसार बसाए जाते थे। पक्की ईंट से बनी इमारतें में मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार व अन्नागार प्रमुख है। जो पक्की ईंट से बनी इमारतों में जो मोहनजोदड़ो है उसमें दो स्थान है, उसमें क्या है, विशाल स्नानागार और अन्नागार हैं, वो प्रमुख हैं। तो जो स्नानागार होता था वो कुंड होता था, नहाने धोने के लिए हमको लग रहा है प्रयोग किया जाता था। और अन्नागार जो होता था उसमें अन्न को एकत्रित करने के लिए, भंडारण करने के लिए अनाज को बनाया जाता था। तो दो चीज़ें यहाँ पे मोहनजोदड़ो से मिलती है। विशाल अन्नागार कहाँ से मिलता है? तो मोहनजोदड़ो से मिलता है। विशाल स्नानागार कहाँ से मिलता है? वो भी मोहनजोदड़ो से। तो इस बात को आप याद रखेंगे।
इनकी सतह की पक्की ईंटें की थी, इनकी जो सतह थी पक्की ईंटों की थी, जिसमें जिप्सम तथा मोटा मोराट द्वारा जोड़ा गया था। जिप्सम और इसके बाद मोरटार द्वारा जोड़ा गया था। ये बात जो है जिप्सम और मोटार का बार बार प्रयोग मतलब क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इन दोनों चीज़ों को जरूर याद करिएगा। तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाएंगे। आगे चलते हैं, सिक्स नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा बंदरगाह है? कौन सा हड़प्पा बंदरगाह है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है सिकंदरिया, बी है महास्थानागढ़, सी है डी है सॉरी सी यहाँ पे हो गया है, बी यहाँ पे लोथल और नागपट्टम। तो आंसर आपका हो जाएगा बी सही हो जाएगा, जो सी पे है दोस्तों लोथल आपका सही है, इसको हम बी कर लेते हैं, इसको हम सी कर लेते हैं। सॉरी ये ऊपर नीचे हो गया है, ये क्या हो गया है ऊपर नीचे हो गया है, तो ये याद रखिएगा। तो ए आपका सिकंदरिया है, बी है लोथल, सी है महास्थानागढ़ और डी है नागपट्टम। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, हड़प्पा बंदरगाह कौन है? तो लोथल है। लोथल आपका हड़प्पा बंदरगाह है, इसको याद रखिएगा, भूल के दूसरा कुछ मत लगाइएगा, लोथल आपका आंसर होगा। जो बंदरगाह कहाँ है हड़प्पा का, तो एक लोथल है, लोथल में बंदरगाह है, तो इसको याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए। हड़प्पा कालीन नगर लोथल जो गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के किनारे स्थित है, यहाँ की सर्वा सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि हड़प्पा कालीन बंदरगाह है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो लोथल है वो किस राज्य में है, तो गुजरात में है। किस जिला में है, तो अहमदाबाद जिला में है। नदी आपका मेन है, नदी आपका क्या है, मेन है। बार बार पूछा जाता है कि जो लोथल है किस नदी के किनारे बसा था, तो भोगवा नदी के किनारे बसा था। और यहाँ का जो सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि है वहाँ पे क्या है, लोथल में बंदरगाह पाए गए हैं, ये सबसे प्रमुख विशेषता है। जो बंदरगाह पाया गया है हड़प्पा सभ्यता में वो कहाँ पाया गया है, तो लोथल में पाया गया है, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन, 2016 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, 2016 प्री में ये पूछा गया है history का क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से टेराकोटा का हल प्राप्त हुआ है? टेराकोटा का हल किस स्थल से प्राप्त हुआ है ये बताना है। ऑप्शन ए है धौलावीरा से, ऑप्शन बी है बनाली से, बनावली से, ऑप्शन सी है कालीबंगा से, डी है लोथल और ई उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आपका आंसर जो जाएगा दोस्तों सातवां का बी के साथ जाएगा, बनावली से मिला है तो आपका आंसर बी हो जाएगा, सातवें का बी बनावली आपका आंसर हो जाएगा, बनावली आपका आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से टेराकोटा का हल प्राप्त हुआ है? टेराकोटा का हल तो आपका हो जाएगा बनावली से टेराकोटा का हल मिला है, बनावली आपका आंसर हो जाएगा। व्याख्या वही बात है।
तो हरियाणा के फतेहाबाद जिले में स्थित बनावली से टेराकोटा का हल प्राप्त हुआ है। तो जो बनावली कहाँ है? तो हरियाणा में है। हरियाणा के किस जिले में है? फतेहाबाद जिले में है। और यहीं से क्या है, टेराकोटा का हल मिला है। तो एक दो तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि बनावली जो है हड़प्पा कालीन स्थल जो बना बनावली है वो किस स्टेट में है, किस राज्य में है? तो हरियाणा हो जाएगा। तो हरियाणा के ये पूछा जा सकता है कि जो बनावली है, बनावली वो हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो फतेहाबाद जिले में स्थित है। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन आपका बन जाएगा, तो इसको आप जरूर नोट कर लीजिएगा कि हरियाणा के फतेहाबाद जिले में स्थित बनावली से टेराकोटा का हल प्राप्त हुआ है। आगे चलते हैं, आठ नंबर ए भी 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है बीपीएससी में, तो इसको याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस हड़प्पन नगर में जूते हुए खेतों के निशान मिले हैं? जूते हुए खेतों के निशान किस नगर से मिले हैं ये बताना है। ऑप्शन ए कालीबंगा, बी है धौलावीरा, सी है सॉरी सी हो गया मोहनजोदड़ो, डी हो गया लोथल। तो आपका आंसर जो हो जाएगा कालीबंगा हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आठवें का ये सही हो जाएगा कि हड़प्पा नगर में जूते हुए खेत के निशान कहाँ से मिले हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा कालीबंगा। तो इसको याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए। प्रश्नगत जब प्रश्न किया गया था उस समय हड़प्पा सभ्यता के स्थलों में खंभात की खाड़ी के निकट स्थित लोथल से गोदीवाड़ा के साक्ष्य मिले हैं। तो अभी बताए थे लोथल से क्या मिला है, गोदीवाड़ा, वही बंदरगाह, मतलब लोथल से क्या है, बंदरगाह मिले हैं। तो ये कहाँ है? तो खंभात की खाड़ी के निकट स्थित है लोथल आपका। अगला है राज्य राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के किनारे स्थित कालीबंगा से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। तो घग्गर बग्गा जो घग्गर नदी है उसके किनारे कौन सा स्थल है हड़प्पा का? तो कालीबंगा है। और ये कहाँ किस स्टेट में पड़ता है कालीबंगा? राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में पड़ता है। हनुमानगढ़ जिले में पड़ता है राजस्थान के कालीबंगा, ठीक है। तो राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के किनारे स्थित कालीबंगा से जुते हुए खेत के साक्ष्य क्या हैं, प्राप्त हुए हैं। क्या हुए हैं? जुते हुए खेत के साक्ष्य क्या हुए हैं, प्राप्त हुए हैं। वही आगे है, गुजरात के धौलावीरा से हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख मिला है। तो धौलावीरा से क्या है, एक शिलालेख मिला है जिसमें दस चिन्हों वाला है। तो ये भी याद रखिएगा गुजरात। और धौलावीरा कहाँ है? तो ये आपका गुजरात में है। क्वेश्चन हो जाएगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा शिलालेख मिला है हड़प्पा के किस स्थल से शिलालेख मिला है, तो आपका धौलावीरा आपका आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन देख लीजिए, मतलब इसको एक बार दोबारा सुन लीजिए। गुजरात के धौलावीरा से हड़प्पा कालीन हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख मिला है।
हरियाणा के फतेहाबाद जिले में स्थित बनावली से पक्की मिट्टी की बनी हुई हल की जो है प्रतिकृति मिली है, तो आकृति मिली है। तो ये कहाँ मिला है? फतेहाबाद से, इसको हमने ऊपर जिक्र कर दिया था। आगे चलते हैं, नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों। नाइन नंबर है आपका, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? मतलब ये जो दिए गए हैं उत्खनन करता है उनमें कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से संबंधित नहीं है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है R D Banerjee, option B है के एन दीक्षित, सी है एम एस वत्स और डी है बी ए स्मिथ। तो आंसर आपका डी सही हो जाएगा, वी ए स्मिथ आपका आंसर हो जाएगा। ये हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खुदाई से संबंधित नहीं है, बाकी के तीनों लोग संबंधित हैं। व्याख्या देखिए, वर्ष 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा का सर्वेक्षण किया था। तो हड़प्पा का सर्वेक्षण किसने किया था? तो दयाराम साहनी ने। कितने सन में किया था? तो 1921 में। आगे है, वर्ष 1926 से 27 से वर्ष 1926 से 27 और वर्ष 1933 से 1934 में माधव स्वरूप वत्स, जो माधव स्वरूप वत्स थे, उन्होंने हड़प्पा में उत्खनन कार्य संबंधित रहे। हड़प्पा के उत्खनन कार्य से संबंधित और कौन रहा है? तो माधव स्वरूप वत्स भी रहे हैं। एक हो गए दयाराम साहनी, एक माधव स्वरूप वत्स हैं। और हड़प्पा सभ्यता क्यों पड़ा था? क्योंकि 1921 में दयाराम साहनी ने सर्वप्रथम हड़प्पा स्थल की खोज की थी, इसीलिए जो कांस्य युगीन सभ्यता है या हड़प्पा सभ्यता है या सिंधु सभ्यता है, इसका नाम हड़प्पा पड़ गया, तो इसलिए इसका नाम हड़प्पा पड़ा था, ये भी याद रखिएगा। आगे है, मोहनजोदड़ो की खोज सर्वप्रथम वर्ष 1922 में राखाल दास बनर्जी ने की थी। तो मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो 1922 में राखाल दास बनर्जी ने की थी। हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने 1921 में की थी। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो राखाल राखाल दास बनर्जी ने 1922 में की थी तथा इसके पुरातात्विक महत्व की ओर ध्यान आकर्षित किया था। इसके अतिरिक्त कुछ विद्वान हैं जिसमें क्या है, के एन दीक्षित हैं, अर्नेस्ट मैके हैं, आर एल स्टीन हैं, एस घोष, जे पी जोशी हैं आदि ने इस सभ्यता की खोज में महत्वपूर्ण योगदान दिया। अतः स्पष्ट है कि बी ए स्मिथ हड़प्पा सभ्यता से खोज से संबंधित नहीं थे। बी ए स्मिथ जो थे हड़प्पा की खोज से संबंधित नहीं थे, बल्कि एक भारतविद एवं कला इतिहासकार के रूप में प्रसिद्ध थे। आगे चलते हैं, दसवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बोगजकोई का महत्व इसलिए है, बोगजकोई का महत्व क्यों है? तो ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा, वहाँ से अभिलेख प्राप्त हुए हैं। वहाँ से जो बोगजकोई है वहाँ से क्या मिले हैं? अभिलेख प्राप्त हुए हैं। उनमें वैदिक देवी और देवताओं का वर्णन है, इसीलिए क्या है, बोगजकोई का महत्व है। तो ऑप्शन ए आपका सही है, बाकी के सब गलत हैं। तो व्याख्या देख लीजिए दोस्तों बोगजकोई से संबंधित। बोगजकोई जिसको एशिया माइनर भी कहा जाता है, से चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व के कुछ अभिलेख मिले हैं। बोगजकोई से क्या है, जो अभिलेख मिले हैं किस शताब्दी के हैं? तो चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व के कुछ महत्वपूर्ण अभिलेख मिले हैं। इस अभिलेख में ऐसे राजाओं का उल्लेख आया है जिनके नाम आर्यों जैसे हैं, जो संधियों के साक्ष्यों तथा रक्षा के लिए इंद्र, मित्र, वरुण, नासत्य देवताओं का आह्वान करते हैं। तो इसमें जिनका नाम मिला है उनको याद रखना है आपको। तो इसमें इंद्र है, मित्र है, वरुण है, नासत्य देवताओं का आह्वान किया गया है। ये बार बार पूछा जाता है। इससे ज्ञात होता है कि वैदिक आर्य ईरान से होकर ही भारत में आए होंगे। तो फ्रेंड्स, ये थे दस क्वेश्चन और उनके व्याख्या जो आने वाले BPSC एग्जाम में या यूपी या किसी भी PGT, TGT या आपका pcs एग्जाम होगा उसमें आएगा ही आएगा। तो दोस्तों आप रिपीट करते रहिए, क्वेश्चन को देखते रहिए और किताबें पढ़ते रहिए। दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।